सब्सक्राइब कीजिए टेस्टेंड्राइब डॉट इन चैनल को और बेल आइकन को दवाएं लेटेस्ट आटो मुबाइल वीडियो सबसे पहले देखने के लिए महेंदरा अरजुन नोगो 605 डियाई वर्सेस मैसी फर्गुशन पिंजयान नुसो किसान भाईयो मैं आज आपको इन दोनों की तुलना करके बताने वाला हूँ कि आखिर इन दोनों ही टेक्टरों में अंतर क्या है क्योंकि ये दोनों ही टेक्टर भारती कंपनी के हैं और भारत में ही बने हैं मैसी वेसे तो अमेरिका की कंपनी है लेकिन उसमें Teffy का engine है, मतलब Simpson का engine है और मैं हूँ आपका दोस्त रोहीत यादा और मैं आपका स्वागत करता हूँ आपके अपनी YouTube चैनल Test and Drive.in पर और हाँ मैं इस वीडियो में सिर्फ ये बताने वाला हूँ कि कौन सा ट्रेक्टर का engine transmission clutch PTO brake ज़्यादा बहतर है और क्यों अगर आप ये जानना चाहते हैं कि इन दोनों ही ट्रेक्टरों में कुन सा engine transmission clutch PTO brake दिया हुआ है तो उपर आई बटन पर क्लिक करके देख सकते हैं मैंने दोनों ही ट्रेक्टरों पर अलग से वीडियो बनाई हुई है बैसे तो मैसी फर्गूशन 958 HP का और महेंदरा अरजुन नोवो 605 DII जो की 57 HP का ट्रेक्टर है और पिंचान नोवो 605 की तुलना में एक स्रेणी उपर ही आता है फिर भी पिंचान नूशो का torque थोड़ा कम है 605 की तुलना में और एक बात और क्लियर कर देता हूँ मैसी फर जानते हैं सबसे पहले बात करते हैं इन दोनों के इंजन की तो किसान भाईयो मैसी फर्गूशन 9500 में सिमसन का 58 HP का 2700 CC का 3 सिलेंडर टर्वो चार्ज इंजन है जो 2200 RPM पर चल कर लगभग 226 NM का torque पेदा करता है और वहीं महेंदरा अरजुन नोवो में महेंदरा का 331 CC का 57 55 HP का 4 सिलेंडर नैच्रली एस्परेटेड इंजन है जो 2100 RPM पर चल कर लगभग 238 NM का torque पेदा करता है इसका मतलब यह है कि मैसी फर्गूशन 9500 में 2700 CC का छोटा सा इंजन है जो टर्वो के दम पर 226 NM का torque और 58 HP की ताकत पेदा करता है और उसके ओलेट महेंदरा अरजुन में भी हमने यही पाया कि नोवो की diesel खपट थोड़ी सी बहतार है पिंचानू 100 की तुलना में लेकिन कोई इतना ज्यादा अंतर भी नहीं है दोनों ही टेक्टरों की diesel खपट में बाकि इन दोनों ही इंजन में कुछ छोटे मोटे अलतियों लगा कर बड़े बड़े नाम द काल के देता है क्योंकि दोनों ही टेक्टर अपने आप में काफी भरोसे मंद और मजबूत मशीन हैं भारती बजार में अगर फाइनल तुलना करें दोनों ही टेक्टर की तो नोवो 605 डियाई का इंजन ज्यादा दमदार है मैसी फर्गूशन पिंचानू 100 में दो अलग इं गेर वाक्स में कोई खास अंतर नहीं है गेर सिफ्ट करने में दोनों लगवक समान ही स्मूथ है जबकि नोवो में 18 गेर मिलते हैं 15 फारवर्ड और 3 रिवर्स और वहीं मैसी फर्गूशन में 10 गेर वाला गेर वाक्स मिलता है 8 फारवर्ड और 2 रिवर्स मतलब साफ है दोनों ही टेक्टर डॉल क्लच के साथ आते हैं और दोनों में ही सस्पेंडे टाइप क्लच पेडल मिल जाती है पीडियो की बात करें तो नोवो में 50.3 HP की पीटियो मिलती है मेसी फर्गूशन 95 में 14 HP की पीटियो मिलती है जबकि नोवो में डवल क्लच मिलता है और मेसी 95 म में dual clutch मिलता है और दोनों ही डेक्टर में आपको reverse forward PTO मिल जाती है लेकिन नोबो में economy PTO का option भी मिल जाता है मतलब नोबो की PTO ज़्यादा आराम दायक है और मैसी 9500 की ज़्यादा दमदार है हाइडोलिक की बात करें hydraulic system तो आपने आप में ही एक मिसाल है मतलब साफ इनोबो की hydraulic ज़्यादा बज़ान उठा सकती है जबकि मैसी की ज़्यादा features से loaded है अब बात करते हैं दोनों के brake की तो दोनों में ही तेल में डूबे हुए dix brake मिलते हैं मतलब दोनों के ही brake की capacity और टिका उपन और रख रखाओ पर आने वाला खर्च लगभख समानी है टायर की बात करें तो दोनों ही टेक्टरों में एक ही capacity वाले टायर दिये गाए हैं लेकिन दोनों का size अलग-अलग हो सकता है सीट की बात करें तो नोवों में 4-way adjustable डिलक्स सीट मिलती है जबकि मैसी फर्गूशन में 2-way adjustable साधी सीट मिलती है और दोनों में ही flat platform मिलता है और दोनों में ही 2-साल और 2000 घंटे की warranty मिल जाती है और ये price मैंने मेरे हाँ MP से लिये हैं मेरे हाँ ये दोनों ही ट्रेक्टर साड़े साथ लाग तक पढ़ते हैं और हाँ मैं lux की और service की बात इसलिए नहीं करता क्योंकि lux आपकी पसंद पर निरुबर करता है और service आपके area पर depend करती है क्योंकि भारत में कई जगा ACB है जहां से service कराने के लिए 1500 से 200 किलोमेटर दूर जाना पड़ता है इसलिए ट्रेक्टर वही खरीदे जिसकी service आपके आसपास आसानी से मिल जाए और मैंने यहां ट्रेक्टर के सभी खास-कास चीज़ों की तुलना कर दी है आपकी सोहलियत के लिए बाकी है final decision आपका ही रहेगा और मेरी राय यह दोनों ही ट्रेक्टरों के बारे में यह है दोनों ही ट्रेक्टर में कुछ छोटे मोटे अंतर है उनसे कोई खास फर्क नहीं पड़ता आप दोनों में से कोई सा भी ट्रेक्टर ले सकते हैं आपकी जरूरत के हिसाब से और आप भी comment करके बताएं कि दोनों से कुन सा ट्रेक्टर जादा बहतर है और क्यों और ये दोनों ट्रेक्टर अगर आपके पास हैं तो क्या कमिया है और क्या खामिया है और क्या फायदे हैं इनके और वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें शेयर करें और कमेंट करें और अगर चैनल पर नए है तो सब्सक्रा